Hello friends, welcome to your own channel Daily Stock. तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसे तीन स्टॉक्स बताऊंगा जो कि आप लॉन्ग टर्म के लिए भी अभी बाइंग कर सकते हैं और शॉर्ट टर्म में भी वो स्टॉक्स आपको अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। तो ये पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, अगर आपको रोज इसी तरीके की अपडेट चाहिए तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपको रोज ये सारी अपडेट्स हमारे चैनल के ऊपर मिलने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखिए, सबसे पहला जो शेयर है वो है भारती एयरटेल। देखिए, भारती एयरटेल का जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो आपको अभी नेगेटिव दिख रहा है, क्योंकि मार्च 2020 मतलब जो 2019 से 2020 का जो फाइनेंशियल ईयर था उसमें कंपनी लॉस में थी। तो ये मैं जो डेटा है ये Tickertape से लेता हूं, तो Tickertape से वहां पे अभी तक अपडेट नहीं हुआ है, तो मतलब क्योंकि अभी जो फाइनेंशियल ईयर है वो खत्म भी नहीं हुआ है। लेकिन अभी जो क्वार्टर थ्री के भारती एयरटेल के रिजल्ट्स आए थे उसमें कंपनी ने प्रॉफिट रिपोर्ट किया था। वैसे ओवरऑल इस बार भी कंपनी लॉस में आ सकती है, लेकिन जो पिछले साल लगभग तीस चालीस हजार करोड़ का कंपनी का लॉस था उसके मुताबिक इस बार मेरे ख्याल से पाँच सौ हजार करोड़ का लॉस ही कंपनी का दिखेगा। तो बहुत ही अच्छी रिकवरी यहाँ पर भारती एयरटेल में देखने को मिल रही है। और अगर आप इसका प्राइस टू बुक रेशियो देखेंगे तो वो 2.84 ही है। और मेन बात क्या है, इसमें भी इसकी लाइबिलिटीज जो है वो खासी ज़्यादा है, लेकिन लाइबिलिटीज भी इसकी धीरे धीरे कम हो रही है। तो जो इसका बुक वैल्यू है वो भी एक अट्रैक्शन बनाता है इस शेयर को खरीदने के लिए। अब देखिए मेन बात क्या है, भारती एयरटेल टेलीकॉम सेक्टर से ही बिलोंग नहीं करता है। अब आपको पता होना चाहिए कि ये एडवर्टाइजिंग के धंधे में भी घुस गया है, इसके पेमेंट बैंक का भी इसका धंधा है। तो देखा जाए तो इसका धंधा धीरे धीरे बहुत बढ़ रहा है। तो मेरे ख्याल से भारती एयरटेल यहाँ पर एक अच्छे वैल्यूएशन पर आपको अभी मिल रहा है। देखिए डिविडेंड देखिए, पिछले साल कंपनी लॉस में थी, लेकिन फिर भी 0.37% का डिविडेंड डील यहाँ पर एक अच्छा डिविडेंड है। लेकिन देखिए अब कंपनी धीरे धीरे प्रॉफिट में आ गई है, अब धीरे धीरे प्रॉफिट बढ़ेगा तो मेरे ख्याल से अभी जो करंट मार्केट प्राइस है उस पर आप एक से डेढ़ परसेंट का डिविडेंड भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब मार्केट कैप देखिए, two lakh ninety thousand four ninety two crore की इसकी मार्केट कैप है। एक समय था जब इसकी छः सात लाख करोड़ की इसकी मार्केट कैप हुआ करती थी। देखिए वो रिकवरी अब यहाँ पे मेरे को देखने को मिल रही है और इंडिया की ट्वेल्थ लार्जेस्ट कंपनी है अगर आप मार्केट कैप से कंपेयर करोगे तो। अब ये देखिए, पहले ये कंपनी का 99,000 करोड़ के लगभग का रेवेन्यू था और पिछले साल देखिए ये 90 हो गया, मतलब दो साल तो देखो आप गिर गया था ऑलमोस्ट, दो साल तो इसका इतना भयंकर गिरा, लगभग 15% की गिरावट। लेकिन पिछले साल रेवेन्यू में थोड़ी रिकवरी देखने को मिली थी, लेकिन अगर आप इससे कंपेयर करोगे तो 10% रेवेन्यूज में गिरावट थी। और उसके बाद देखिए यहाँ पे जियो ने एंट्री ले ली थी मार्केट में, तो उसके बाद इसका प्रॉफिट देखिए कितना कम हो गया प्रॉफिट। उसके बाद अगले साल फिर से प्रॉफिट एकदम कम और इसके बाद कंपनी का लॉस देखिए 32,000 करोड़ का लॉस कंपनी ने पिछले साल किया था, क्योंकि इस बार पूरे ईयरली बेसिस पर लगभग 1000 से 2000 करोड़, मैक्सिमम 2000 करोड़ से ज़्यादा का यहाँ पर लॉस नहीं होगा। तो ये बता रहा है कि कैसी बिजनेस के अंदर अच्छी खासी रिकवरी आई है और जो जियो के आने के बाद जो बिजनेस में इतना दिक्कत हुई थी वो वो दिक्कत नहीं रही है। और मेन बात ये भी है कि अब इन्होंने 5G भी लॉन्च कर दिया है। इनका हैदराबाद में टेस्ट हुआ तो हैदराबाद में इन्होंने 5G का एकदम सक्सेसफुल लॉन्च भी हो गया है। अब ऐसा कह रहे हैं, ये भारती एयरटेल का ऐसा बोलना है कि वो आने वाले 6 से 10 महीनों में जो 5G है वो पूरे ऑल ओवर इंडिया में लॉन्च कर देंगे। अब ये देखिए 532.79 पे ये शेयर अभी चल रहा है और ये देखिए 623 का इसका 5 साल का हाई है। ये तो देखिए ये तो 5 साल का हाई है, इससे पहले इसका कुछ और भी ज़्यादा हाई है, लगभग 1000-1100 का इसका हाई है। तो देखिए यहाँ पर अगर मैं इसके 5 साल मतलब 52 वीक हाई की भी अगर मैं बात करूं तो 52 वीक हाई से आपको ऑलमोस्ट अभी 90 रुपीज डिस्काउंट पे मिल रहा है, मतलब 15% करेक्शन पे ये शेयर आपको अभी मिल रहा है। देखिए अभी ये शेयर लगभग 580 के लगभग भी गया था, लेकिन इसमें करेक्शन आया। अब वो क्यों आया? क्योंकि जियो ने कोई नए प्लान्स लॉन्च किए थे और नए प्लान्स लॉन्च करने के बाद लोगों को ऐसा लग रहा है कि जो जियो है वो यहाँ पर एक मेजर बेनिफिशियरी हो सकता है और भारती एयरटेल अपने सब्सक्राइबर्स लूज कर सकता है। लेकिन देखिए हमने पिछले 6 महीने का जो सब्सक्राइबर डेटा है उसके अंदर लगातार भारती एयरटेल ने सबसे ज़्यादा सब्सक्राइबर्स ऐड किए हैं, लेकिन देखिए अभी तक उनके बराबर जितने जियो के सब्सक्राइबर्स थे उतने नहीं हुए हैं, लेकिन फिर भी अभी जियो के सब्सक्राइबर्स कम ऐड हो रहे हैं। देखिए इसको जियो के बराबर पहुंचने में बहुत टाइम लगेगा, लेकिन ये जियो से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स ऐड कर रहा है, ये एक बहुत ही पॉजिटिव इंडिकेशन है। तो इसीलिए मेरे ख्याल से अभी आप इसमें लॉन्ग टर्म बाइंग कर सकते हैं और शॉर्ट टर्म के लिए भी मुझे ये एक अच्छा पिक लगता है। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि देखिए कब से 530 से 550 के बीच में मोमेंटम चल रहा है, तो इसीलिए मैं आपको बोलूँगा कि शॉर्ट टर्म में भी इसमें एक अच्छा खासा अपवर्ड मूवमेंट अचानक से देखने को मिल सकता है, तो आप इसमें अभी भी बाइंग कर सकते हैं। अब जो दूसरा शेयर है वो है हिंदुस्तान यूनिलीवर। देखिए हिंदुस्तान यूनिलीवर, देखिए ये शेयर इतना करेक्शन पे मिल रहा है, इंडिया का मार्केट लीडर है एफएमसीजी का, और ये आपको सेक्टर के प्राइस टू अर्निंग के मुकाबले अभी सस्ते वैल्यूएशन पर मिल रहा है। देखिए इंडिया का मार्केट लीडर, इंडिया का कोई भी ऐसा घर नहीं होगा जहां पे हिंदुस्तान यूनिलीवर का प्रोडक्ट यूज नहीं होता हो। अब देखिए यहाँ पर ये Tickertape का कुछ इश्यू चल रहा है। कल मैंने एक दो वीडियोस और बनाई थी तो वहाँ पे सेक्टर का डिविडेंड यील्ड उन्होंने 86% दे रखा था और यहाँ पे 94% दे रखा है, तो कुछ इश्यू चल रहा है। लेकिन इसका डिविडेंड देखिए 1.13% का डिविडेंड है, एक ग्रोथ स्टॉक से एक अच्छी डिविडेंड है, 1% की डिविडेंड is good. और देखिए प्राइस टू बुक देखिए सेक्टर के मुकाबले आपको बराबरी पे मिल रहा है। तो देखिए मेरे ख्याल से हिंदुस्तान यूनिलीवर यहाँ पे एक अच्छे करेक्शन पर आपको मिल रहा है। अब देखिए मार्केट कैप देखिए five lakh seventeen thousand one sixty crore की इसकी मार्केट कैप है और इंडिया की सिक्स लार्जेस्ट कंपनी, कितनी? इंडिया की सिक्स लार्जेस्ट कंपनी है।
और ये देखिए पिछले चार साल से लगातार कंटिन्यूअसली इसके रेवेन्यूज में ग्रोथ देखने को मिल रहा है पिछले चार साल से। और अगर आप प्रॉफिटेबिलिटी की बात करोगे तो पिछले साल 10 परसेंट की मिनिमम ग्रोथ हर साल इसकी प्रॉफिटेबिलिटी में देखने को मिल रही है। तो इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। अब ये देखिए बाईस सौ एक पे ये शेयर अभी चल रहा है। अभी तो लगभग ये मैंने आपको जब पहले सजेस्ट किया था लगभग ये इक्कीस सौ पचास के लपेटे में आ गया था। तो देखिए उसके बाद अच्छी रिकवरी देखने को मिली है। और देखिए फ्राइडे को मार्केट में गिरावट थी, लेकिन ये देखिए ये पॉजिटिव क्लोज हुआ है। और ये मेन क्या है कि बाईस सौ के एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल पे आके खड़ा हो गया, जो रजिस्टेंस है इसका, और बाईस सौ के ऊपर इसकी जो क्लोजिंग हुई है वो बता रहे कि अब इसमें एक अच्छा खासा अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो इसीलिए शॉर्ट टर्म के लिए भी मैं बोलूंगा यही कि आप इस प्राइस पर इस पर बाइंग कर सकते हैं और लगभग एक महीने का आप इसमें तेईस सौ रुपये का टारगेट रख सकते हैं। और लॉन्ग टर्म के लिए तो ये शेयर अभी एकदम अच्छे वैल्यूएशन पर मिल रहा है, क्योंकि देखिए छब्बीस सौ चौदह का इसका ही है, मतलब लगभग चार सौ चौदह रुपये, मतलब कितना, लगभग पंद्रह परसेंट ये शेयर आपको अपने हाई से डिस्काउंट पे मिल रहा है। और जबकि देखिए मार्केट लीडर स्टॉक है, और मार्केट लीडर स्टॉक अगर अभी भी पंद्रह परसेंट डिस्काउंट पे मिल रहा है तो एक ही अच्छ-, बहुत ही अच्छे वैल्यूएशन पर मिल रहा है। मेरे ख्याल से जरूर इसको बाय करना चाहिए। अब ये देखिए तीसरा जो शेयर है वो है ओएनजीसी। देखिए ओएनजीसी जो है वो सेक्टर के मुकाबले थोड़ा सा महंगा जरूर है, लेकिन देखिए दोस्तों ओएनजीसी का शेयर मैं आपके लिए क्यों लेके आया हूं, क्योंकि इसके पीछे रीजन ये है क्योंकि क्रूड ऑयल की रेटें बढ़ रही हैं। अगर देखिए क्रूड ऑयल की प्राइसेस बढ़ेंगी तो सीधा सीधा फायदा किसको होगा, ओएनजीसी को होगा। तो देखिए जब हमने मार्च के लगभग देखा था कि क्रूड ऑयल की रेटें इतनी कम हो गई थी, लगभग एक दो रुपए के बीच में क्रूड ऑयल आ गया था। तो उसके बाद देखिए ओएनजीसी का जो शेयर था वो भी एकदम पीट गया था, लेकिन अब क्रूड ऑयल बढ़ रहा है तो जितना क्रूड ऑयल बढ़ेगा उतना ओएनजीसी का फायदा होगा। तो इसीलिए मेरे ख्याल से ओएनजीसी में एक अच्छा खासा अपवर्ड मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है। अब देखिए थोड़ा सा ज्यादा वैल्यूएशन पर नहीं मिल रहा है, थर्टीन पॉइंट टू फाइव एक अच्छा वैल्यूएशन है। और प्राइस टू बुक रेशियो देखिए कितना अट्रैक्टिव है, जीरो पॉइंट सिक्स फोर, मतलब अपनी खुद की बुक वैल्यू से थर्टी सिक्स परसेंट डिस्काउंट पे मिल रहा है। और डिविडेंड यील्ड देखिए फोर पॉइंट थ्री फोर परसेंट की डिविडेंड यील्ड है, मतलब जो इसकी अगर आपकी सेविंग डिपॉजिट की इंटरेस्ट रेट देखोगे उससे ज्यादा तो ये डिविडेंड देता है। अब मार्केट कैप देखिए one lakh forty four thousand six hundred and ten crore की मार्केट कैप है और इंडिया की ट्वेंटी एथ लार्जेस्ट कंपनी है। अब ये देखिए, देखिए धंधे की बात की जाए तो पिछले साल धंधे में दिक्कतें देखने को मिली है, क्योंकि आपको सभी को पता है कि क्रूड ऑयल के प्राइसेस में दिक्कतें चल रही थी और जो थोड़ा इसका गैस का धंधा है इसमें थोड़ी सी दिक्कतें बनी हुई है। और इस बार भी अगर मैं क्यू क्यू बात करूं तो क्यू क्यू इस बार भी थोड़ी सी दिक्कतें देखने को मिली है, तीनों क्वार्टर्स में प्रॉफिट ईयर ऑन ईयर गिरता हुआ नजर आया है। तो ये ओएनजीसी में एक बड़ी दिक्कत देखने को मिल रही है। लेकिन देखिए एक मेन बात क्या है कि गैस गैस कंपनी है तो आने वाले समय में जो गैस का जितना फायदा होगा उतना मेरे ख्याल से ओएनजीसी को भी उतना फायदा होगा। और मेन क्या है कि क्रूड ऑयल, अगर क्रूड ऑयल की रेटें जितनी बढ़ेगी उतना ओएनजीसी के लिए फायदा होगा।
अब ये देखिए प्रॉफिट तो गिरा है ऑल्दो, लेकिन पिछले साल ही गिरा है और इस बार भी आपको गिरता हुआ नजर आएगा, लेकिन जो रिकवरी देखने को मिल रही है मेरे ख्याल से एक अच्छी रिकवरी है। अब ये देखिए 114.95 पे ये शेयर आ गया, 120 पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना हुआ है और देखिए 120 का रेजिस्टेंस एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है इसका। तो मैं शॉर्ट टर्म वालों को यही बोलूंगा कि 121 या 122 पे इस शेयर को आपको खरीदना है और टारगेट रखना है तब 130 या 135 के लगभग का। अब देखिए कितना घिसा हुआ है, पाँच साल का ही देखिए 212.85 का, मतलब ऑलमोस्ट अपने आधे रेट पर मिल रहा है। मतलब जितनी प्रॉफिटेबिलिटी गिरी है उतना करेक्शन आपको इस शेयर में देखने को मिल गया है। लेकिन देखिए मेरे ख्याल से लॉन्ग टर्म वाले इन्वेस्टर इसके अंदर अभी भी आराम से खरीदारी कर सकते हैं और जिन्होंने पहले से खरीद रखा है बने रहिए। और तीसरी बात आती है शॉर्ट टर्म 120 के ऊपर खरीदिए और टारगेट रखिए 130 से 135 का। तो देखिए दोस्तों ये मेरा पर्सनल एनालिसिस है, मैं आपको यही बोलूँगा कि अपने financial advisor की एडवाइस लिए बिना आप काम मत करिएगा। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और रोज़ इसी तरीके की अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Okay, thank you, have a nice day.